इस वीडियो में मैं डिसकस करूँगा बरीफली फंक्शन जो हमारे प्लांट हॉर्मोन्स है पहली वीडियो में जो मैंने प्लांट हॉर्मोन में डाली थी उसमें मैंने तीन प्लांट हॉर्मोन्स के बारे में डिसकस किया था जिनको हम PGR भी बोलते है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर वो थे ऑक्जीन हो गया जिबलिन हो गया और साइटोकानीन हो गया तो अगला जो हॉर्मोन है उसे हम बोलते है ग्रोथ इनिभीटर उसका नाम है एप्सीसिक एसिड के जिने तो आजकल देखा होगा अपने डॉरमेंट स्टेर में है वो एप्सीसिक एसिड की वज़से होता है और जो function है Epsicic Acid का वो ये है कि जो stomata होता है उसकी closing में भी उसका काफी योगदान रहता है वो समझा देता हो कि stomata क्या होता है जो leaves होती है उसमें stomata present होता है जिसकी वज़ा से कि जो हमारा apple है वो exchange करता है gases और breathe करता है तो उसको close करने का जितना भी रोल है वो है Epsicic Acid का अगला जो plant hormone है वो है ethylene ethylene का function ये है कि ये fruits की ripening में बहुत important role play करता है आपने सुना होगा ether ether हम करते है जो कई लोग करते होंगे जो हमारा जैसे सेव लग जाता है तो अगर उसको काफी जल्दी पकाना हो तो उसमें सप्रे की जाती है ether की तो ether में ethylene होता है जिसकी वज़ा से कि जो राइपनिंग प्रोसेस है वो जादा फास्ट हो जाता है तो ethylene का ये main function जो next hormone है वो है traumatine जो traumatine का main function है वो यह है कि जो गाव होता है कहीं जैसे कि हम जो प्रूनिंग वेरा करते है वो जो recover होता है उसका जो recovery का process है वो depend करता है सारा traumatine hormone में और जो traumatine hormone है वो form होता है वहाँ पे पेड़ की जैसे injury हो जहाँ पे कोई cut cut लगा हो वहाँ पे form होता है और जो जैसे cut लगा दिया जो recovery process होता है पूरा वो depend करता है traumatine के उपर ये है इसका function अब discuss करते है last hormone वो है fluorogen fluorogen को हम flowering hormones भी बोलते है क्योंकि ये form तो पतियों में होता है पर एक बहुती active role play करता है flowering के उपर flowering को enhance करता है एक तरह से तो इसलिए हम इसे flowering hormones भी बोलते है तो ये थे कुछ एक hormone जिसकी थोड़ी बहुत मैंने आप लोगों को information provide की I hope आपको य share कीजिए और subscribe कीजिए मेरा channel इस type की कुछ एक videos देखने के लिए दन्यवाद